India Speaks Daily को सब्सक्राइब करें, उसके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं यदि आपको इसकी पत्रकारिता पसंद हो। धन्यवाद। नमस्कार। कश्मीर पर पाकिस्तान का गुब्बारा फिर से छूट गया, Propoganda और झूठ का गुब्बारा। कश्मीर दौरे पर आए यूरोपीय यूनियन के 27 सदस्यों ने एक साथ कहा कि कश्मीर में हालात बेहतर हैं। उन्होंने कहा, कश्मीर का जो आम कश्मीरी नागरिक है वो भारत के अन्य हिस्सों की ही तरह विकास करना चाहता है। उन्होंने कहा कि कश्मीर में जो आतंकवाद फैलाया जा रहा है वो सिर्फ भारत नहीं पूरी दुनिया के लिए समस्या है, पूरी दुनिया उससे जूझ रही है। आपको बता दूं कि इसके बाद से पूरी दुनिया की जो लेफ्ट मीडिया है और भारत की जो कांग्रेस पार्टी है उसके पूंछ में आग लग गई है। और कश्मीरी, कश्मीर पर जो यूरोपीय यूनियन आई है उसको गुमराह करने के लिए इन लेफ्ट इस्लामिस्टों ने कल 5 मजदूरों की भी हत्या कर दी आतंकवादियों ने। ये सब बंगाल के मजदूर थे और ये सब मुसलमान थे। शेख कमरुद्दीन, शेख एमडी रफ़ीक, शेख मुर, मुर्न सुल, सुलिन, शेख निजामुद्दीन, मोहम्मद रफ़ीक और एक तो घायल है बुरी तरह से। यानी ये जो आतंकवाद है वो किस तरह घातक है कि उसने कश्मीर में हालात को खराब दिखाने के लिए वहाँ के 5 मजदूरों को की हत्या कर दी। और जो बंगाल थे, जो बंगाल की ममता बनर्जी अभी तक तुष्टिकरणवादी नीति चला रही थी, वहीं के मुसलमान मारे गए हैं। आपको बता दूं कि पाकिस्तान ने एक चैलेंज किया था भारत को कि वो अपने कश्मीर में किसी भी विदेशी जो प्रतिनिधिमंडल है उसको एक बार भेज कर तो देखे, तब कश्मीर के हालात के बारे में सही रिपोर्ट आएगी। वो पाकिस्तान पीओके में 4 से 5 सदस्य डेलीगेशन लेकर गया था पिछले हफ्ते और उसने भारत को चुनौती दी थी कि वो अपने कश्मीर में किसी विदेशी मेहमान को ले जाकर दिखा दे। और भा-, भा-, इसके जवाब में भारत ने पूरे यूरोपीय यूनियन को, जो उसके डेलीगेशन है, जो सांसद हैं, उसमें ब्रिटेन के हैं, इटली के हैं, फ्रांस के हैं, सबको जाने की इजाज़त दी और उसके बाद बौखलाहट इनकी बढ़ गई। अब इन्होंने क्या Propoganda शुरू किया विदेश से लेकर भारत की मीडिया ने और कांग्रेस पार्टी ने, मनीष तिवारी का बयान है, कि ये जो डेलीगेशन है वो दक्षिणपंथी है। सुनते जाइए, ये जो डेलीगेशन है वो नाजीवादी है, ये जो डेलीगेशन है वो भारत सरकार द्वारा प्रायोजित है। आज इस डेलीगेशन ने बैठक में साफ-साफ कहा कि यदि हम नाजीवादी होते तो हम चुन के नहीं आते, हम जनप्रतिनिधि हैं और हमें लेकर, हम लोगों के पूरे प्रतिनिधि मंडल को लेकर ये जो Propoganda किया जा रहा है, ये साफ-साफ उस Propoganda टूल्स का नतीजा है जो Propoganda कश्मीर के बारे में एक दूसरी तस्वीर पेश करना चाह। आपको बता दूं कि असदुद्दीन ओवैसी और उसकी पार्टी ने इन यूरोपियन सांसदों को नाजीवाद का समर्थक कहा था। उस पर इन सांसदों ने कहा कि यदि वे ऐसा होते, यानी नाजीवाद के समर्थक होते, तो देश की जनता उन्हें नहीं चुनती। सांसदों ने कहा वे लोग हिटलर के समर्थक नहीं हैं। ओवैसी और कांग्रेस असल में प्रधानमंत्री मोदी को इनडायरेक्टली हिटलर कह रहे थे कि ये जो यूनियन है वो मोदी सरकार का सपोर्ट कर रही है, जबकि उस यूनियन ने जो कहा वो बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि उनके दौरे पर विवाद करना गलत है। कश्मीर में वो ज़्यादातर लोगों से मिले, कश्मीरी लोगों से, और वे सभी शांति और विकास चाहते हैं। हमारा मकसद सिर्फ कश्मीर के हालात को जानना था। उन्होंने कहा कि कश्मीर में भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है। अब यहीं से तिलमिलाहट शुरू होती है कांग्रेस की, अलगाववादियों की, ओवैसियों की, इन सब की। उन्होंने कहा यूनियन ने कि जो केंद्र से पैसा जाता है उसका सही ढंग से इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो पूंछ में तो आग लगनी थी, मीडिया के भी, लेफ्ट मीडिया के भी, और कांग्रेस और ओवैसियों को भी। और सबसे बड़ी बात है कि पहले की सरकारें क्या करती थी कि ये जो मीडिया है, इस तरह का जब डेलीगेशन है उसको अपने फेवर में करने के लिए और अपनी रिपोर्ट अपने फेवर में छपाने के लिए पुरानी सरकारें क्या करती थी, इनको फाइव स्टार होटल में ठहराया मीडिया को, डल झील में शिकारा में ठहराया, इनके इनके लिए दारू और सबकी व्यवस्था की। मोदी सरकार ने लुटियंस मीडिया को पूछा भी नहीं, इसलिए इनके शरीर में आग लगना, पूंछ में आग लगना और भी वाजिब हो जाता है, इसलिए उनके पूंछ में आग लगा हुआ है। उन यूनियन के सदस्यों ने कहा कि कश्मीर आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ वहाँ के लोगों से मिलने का था। स्थानीय लोगों से मुलाकात के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि वे लोग आतंकवाद से परेशान हो चुके हैं और खुली हवा में सांस लेना चाहते हैं। खुली हवा यानी अनुच्छेद 370 का खात्मा, पैंतीस ए का खात्मा, और यही कांग्रेस नहीं चाहती। आप देखिए कि कांग्रेस अभी भी पाकिस्तान के पक्ष में मनीष तिवारी बोल रहा है, ओवैसी तो बोलेगा, वो तो देश तोड़ने वाला है। और मीडिया का एक धारा किस तरह से विदेशी फंडिंग, बाहरी फंडिंग पे वो पलते थे, इसलिए खुली सांस उन्हें पसंद नहीं आती। और अलगाववादियों ने इन यूरोपीय यूनियन के से रिपोर्ट में ये शामिल कराने के लिए कि कश्मीर दहक रहा है, उबल रहा है, पाँच निर्दोष मजदूरों की हत्या करवा दी। हालाँकि वो सब मुसलमान ही हैं और इन पंचमक्कारों को तो अब बोलना चाहिए, उन्हीं की बिरादरी से सब मारे गए हैं। उन्होंने कहा कि हमारे दौरे को लोग अलग नज़रिए से देख रहे हैं जो सही नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ 370 हटने के बाद हालात का जायजा लेना है। और उन्होंने कहा कि जो जितना विकास अब तक 70 साल में कश्मीर का होना चाहिए था वो नहीं हुआ, वो दिख रहा है, यानी कांग्रेस अब आपको दिख रहा है। फिर उन्होंने और बात कही जिसकी वजह से ये लेफ्ट मीडिया, ये अलगाववादी, ये इस्लामिया, ये ओवैसी जो बौखलाए हुए हैं, उन्होंने साफ कहा कि पाकिस्तान आतंकियों को फंडिंग करता है, यानी कश्मीर में सारे आतंकवादियों को फंडिंग करता है पाकिस्तान, जिसे रोकने की जरूरत है। आतंकवाद के मुद्दे पर हम भारत के नजरिए से इत्तफाक रखते हैं, यूरोपीय यूनियन के जो सांसदों ने कहा, डेलीगेशन ने कहा, 27 सांसदों के डेलीगेशन ने कहा। उन्होंने कहा दुनिया के दूसरे मुल्कों को आतंकवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को अलग थलग करना चाहिए। और उन्होंने कहा कि हम सब चाहते हैं कि यूरोप, यूरोप के ज़्यादा से ज़्यादा लोग कश्मीर का दौरा करें और वहाँ की सही तस्वीर पेश करें। और कांग्रेस नहीं चाहती कि सही तस्वीर कांग्रेस कश्मीर का पेश हो। पाकिस्तान ने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के बयान को यूनाइटेड नेशन के में पेश किया। आज मनीष तिवारी वही बात बोल रहा है। कांग्रेस इस देश का दुश्मन है, कश्मीर प्रॉब्लम उसके द्वारा क्रिएट किया गया, ये दिख रहा है। भारत का लेफ्ट मीडिया इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में, पूरे प्रॉब्लम की जड़ में है। उसने गलत रिपोर्टिंग आज तक 70 साल से की, सरकारी माल जो हड़पा गया उसमें से कुछ इनके जेब में भी गया है। और इस्लामिया ओवैसी जैसे कट्टरपंथी जो इस कट्टरपंथ को जिंदा रख के इस्लामिक स्टेट बनाना चाहते थे कश्मीर को, उन सब की मंशाओं पे भारत सरकार ने पानी फेरा। अब दुनिया को कह रही है कि आइए। और यहाँ मैं थोड़ा सा सुब्रमण्यम स्वामी से इत्तफाक न रखते हुए कहता हूँ कि जब दुनिया चैलेंज देती हो तो उस चैलेंज को स्वीकार करना चाहिए। और चैलेंज दिया कि वहाँ आप किसी विदेशी डेलीगेशन को लेकर दिखाइए। मोदी ने ईमानदारी से काम किया है, मोदी सरकार और, और गृह मंत्री अमित शाह ने और प्रधानमंत्री मोदी ने, उन्होंने उनको बुलाया। ये किसी तीसरे पक्ष का हस्तक्षेप नहीं है जो स्वामी जी कह रहे हैं। स्वामी जी ये बात अब मैं आपका फॉलोअर हूँ, आप शुरू से जानते हैं, मेरी कई किताबें आपने लॉन्च की, लेकिन स्वामी जी आप राजनीतिज्ञ उस स्तर के नहीं हैं जिस स्तर के नरेंद्र मोदी हैं। ये फ़र्क है एक बुद्धिजीवी और राजनीतिज्ञ में। नरेंद्र मोदी की राजनीति साफ है, दुनिया जिस भाषा में समझती है उसको उसी भाषा में समझाओ। धन्यवाद।